तो आप भी बर्फ चहरे पर लगाते होंगे तो क्या आपने कभी सुचा है कि बर्फ लगाने पर क्या होता है तो आज मैं बता लूँ चहरे पर बर्फ लगाने से आँखों के नीचे के काले घेरे हमारे डाक सकल रहते हैं वो हटते हैं अगर चहरे में आपके बड़े ओपन हैं या छोटे उपन पोर्स हैं तो आप इसे कंटीनिव साथ दिन तक लगाएं आपको जरूर फायदा होगा इसके लिए कॉटन कपड़े में बर्फ को लपेट कर लगाएं इसे डारेक्ट इसकीन से टच ना करें वसे में आपका इसकीन सुकूरने लगेगा तो आप इसे किस लगा सकते हैं अगर एलोवेर नहीं है तो आप हल्दी और पानी को मिला कर भी आइस तो आइस को ऐसे कपड़े से लपेट कर क्लॉक वाइस ही घुमाएं इससे आपका इसकीन टाइट होने लगेगा और आपकी इसकीन अगर एकदम जादा लूज हो चुकी है तो आप इसे दिन में दो बार भी ट्राइ कर सकते हैं आपको जरूर फायदा होगा इसके अलावा अगर आपका इसकीन किसी तेल विगर से अगर जल गया है तो उसी स्थान पे भी आप बर्फ को लगा इससे आपको जरूर फायदा मिलेगा आपको पिंपल्स की समस्या है तो उसके लिए भी आप इसे यूज़ कर सकते हैं तो आप इसे जरूर यूज़ करें और आपको फायदा हुआ है कि नहीं आप मुझे जरूर बताएं आप देखेंगे कि मेरे आँखों के नीचे थोड़ा सा डाक सकल हो गया है तो मैं इसे अपने आखों के नीचे के लिए ज्यादा आपको इससे पहले बर्फ के फायदे पता थे क्या तो आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं थांक्यू